हरे कृष्णा। भगवद गीता के इस वीडियो में हम शुरू करेंगे सोलहवें अध्याय का सोलहवां श्लोक। देखो, भगवान इस पूरे अध्याय में शुरू में जो भक्तों के लक्षण हैं उनको बताने के बाद मुख्यतः चर्चा कर रहे हैं अभक्तों के बारे में। उनको भगवान असुर, राक्षस कह के पुकार रहे हैं। अगर आप ध्यान से सोलहवां अध्याय पढ़ रहे होंगे तो आप ये पा रहे होंगे कि बेशक भक्ति में लगने के बाद, भगवत गीता के पंद्रह अध्याय पढ़ने के बाद, हरि नाम करने के बाद, सब कुछ करने के बाद, अभी भी हम में इनमें से कुछ डिसक्वालिटीज, प्रॉब्लम्स कह लो, कमियां कह लो, पाई गई हैं, पाई हैं, होती हैं, हैं। ये आपने देखा होगा। अगर ये बात रेलेवेंट ना होती तो भगवान भक्त अर्जुन को क्यों बता रहे? भगवान ने तो चौथे अध्याय में अर्जुन को बोला कि तुम मेरे भक्त हो, तुम मेरे मित्र हो। फिर बुरे आदमियों की क्वालिटीज अर्जुन से क्यों डिस्कस कर रहे हैं? उनके माध्यम से हमें क्यों मिल रही है? इसलिए मिल रही है कि अभी भी हमें कोई अगर एकाध कमी रह गई हो पढ़ने के बाद, समझने के बाद, तो उसको दूर करने की कोशिश करें। कोई भी बात है, सोलहवां अध्याय दोबारा पढ़िएगा। शुरू में भगवान ने वो क्वालिटीज बताई जो होनी चाहिए और अब लगातार वो क्वालिटीज बता रहे हैं जो नहीं होनी चाहिए। ये फीचर्स, ये व्यवहार, ये सोच हमारी नहीं होनी चाहिए। भगवान इसको नेगेटिव मान रहे हैं। अब भगवान क्या बता रहे हैं सोलहवें अध्याय में, सोलहवें श्लोक में, कि इस प्रकार अनेक चिंताओं से उद्विग्न होकर जो व्यक्ति ऑलरेडी धनी है वो और ज्यादा धन कमाने के लिए प्रयासरत रहता है हर वक्त कि कैसे और ज्यादा धन कमाऊं। मैंने पहले भी कहा था और ज्यादा धन कमाने में प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, ये it's a good thing, it's not a bad thing, but problem ये होती है कि जरूरत से ज्यादा धन कमाने की कोशिश करने में आदमी दो गलतियां करता है। नंबर एक, भक्ति तो करता ही नहीं है। नंबर दो, हर समय परेशान रहता है, चिड़चिड़ा रहता है, तो क्रोध। नंबर तीन, जब पैसा कैसे भी कमाना ही है तो पाप भी कर बैठता है, गलत बिजनेस एक्टिविटीज करता है, गलत काम करने के लिए तैयार रहता है।
है ना। और नंबर चार, प्रभुपाद जी भी लिख रहे हैं, जब वो इस कार्य में आगे बढ़ना चाहता है तो कभी-कभी जब उसको सफलता नहीं मिलती और उसको लगता है कि किसी दूसरे की वजह से सफलता नहीं मिल रही, तो बजाय उसको अपने कंपटीटर के शत्रु मानने लगता है। कंपटीटर अलग होता है, एनिमी अलग होता है, लेकिन वो कंपटीटर ना मानकर एनिमी मान लेता है, यानी उसको प्रतियोगी ना मानकर क्या मान लेता है, अपना शत्रु। ये सोच परेशान करती है और फिर बोलते हैं चिंता चिता समान। सो अनेक प्रकार की चिंताओं से उद्विग्न होकर मोह जाल में बंद कर, मोह हो गया उसको, सही सोच नहीं पा रहा, वो मोहित भी हो गया है, आसक्त भी हो गया है। तो अब क्या हो रहा है, इंद्रिय भोग में अत्यधिक आसक्त हो जाते हैं। फिर ऐसा आदमी जब बहुत ज्यादा परेशान होता है तो फिर अपने दिमाग को सही जगह पे लाने के लिए कुछ लोग मदिरा पान करते हैं, इतनी टेंशन है। कुछ लोगों को मैंने ऐसा बोलते सुना है कि टेंशन में जीवन होने की वजह से उन्होंने सिगरेट का साथ ले लिया। अब फिर वही होगा ना, आप जब किसी चीज के पीछे दीवाने हो जाओगे, पागल हो जाओगे, हर चीज तो हो नहीं सकती ना, तो फिर क्या होगा, यही सब होगा, उल्टी सीधे हरकतें करने लगोगे। लेकिन ऐसा होने से लास्ट में जब आप सारे, भगवान ने क्या कहा था, भयावह कार्य करते हो और नॉट रिक्वायर्ड, जो नहीं चाहिए ऐसे बेकार के काम करते हो, तो फिर क्या होगा, नरक में गिरते हो। भगवान ने कह दिया यहां पर नरक शब्द का इस्तेमाल किया है। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ प्रभुपाद जी ने हिंदी में लिख दिया, संस्कृत के श्लोक में भी नरक शब्द का इस्तेमाल किया है। तो स्वर्ग लोकों के बारे में भगवान ने नवे अध्याय के 21वें श्लोक में भी कहा था कि लोग स्वर्ग में जाते हैं, तो भगवद गीता में ही स्वर्ग का वर्णन है। 15वें अध्याय के छठे श्लोक में भगवान ने अपने लोक के बारे में भी बताया है कि वहां ना सूर्य की जरूरत है ना चंद्रमा की। तो भगवान ने हर तरह के लोकों के बारे में इसी भगवद गीता में बताया। अब यहाँ नरक शब्द यूज किया है भगवान ने कि जो इस तरह के लोग हैं जिनका वर्णन भगवान इतनी देर से करते आ रहे हैं 16वें अध्याय में, भगवान कह रहे हैं वो नरक में गिरते हैं। और पढ़ते क्या कह रहे भगवान, सत्रहवें, सोलहवें अध्याय के ही सत्रहवें श्लोक में भगवान कह रहे हैं अपने को श्रेष्ठ मानने वाले, देखिए अपने आप को अच्छा बेहतर मानना ही चाहिए, कॉन्फिडेंस बढ़ता है, बट अपने को श्रेष्ठ मानने का मतलब एक ये भी होता है कि दूसरे मूर्ख हैं। देखिए मैं अगर अमीर हूं तो मेरे अमीर होने से आप गरीब नहीं हो जाते हो। मैं अगर अच्छा हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप खराब हो गए। मैं अगर सुंदर हूं तो इसका मतलब ये नहीं आप कुरूप हैं।
मैं पढ़ा लिखा हूं इसका मतलब ये नहीं आप अनपढ़ हैं, मैं मजबूत हूं इसका मतलब ये नहीं आप कमजोर हैं। तो अगर आप सिर्फ आधा सोच रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दैट इज कॉन्फिडेंस कि मैं मजबूत हूं, मैं सुंदर हूं, मैं अमीर हूं, मैं काबिल हूं, मैं पढ़ा लिखा हूं। लेकिन दूसरों को अपने से कमजोर समझना ये गड़बड़ है। सो अपने को श्रेष्ठ मानने वाले और सदैव घमंड करने वाले, तो फिर इस चीज का घमंड तो होगा ही ना कि मैं औरों से बेटर हूं। एक ये औरों से बेटर वाली फीलिंग कॉन्फिडेंस दिलाती है और एक ओवर कॉन्फिडेंस दिलाती है, घमंड दिलाती है। वो आप किस लेवल तक सोच रहे हो उस पर डिपेंड करता है। संपत्ति तथा मिथ्या प्रतिष्ठा से मोहग्रस्त लोग, कुछ के पास थोड़े पैसे और नेम फेम होता है तो वो ऐसे ही सबको पागल समझने लगते हैं, सबको अपने पीछे दौड़ाएंगे, बदतमीजी से बिहेव करेंगे। वो है, ये उनकी बात करें भगवान। संपत्ति तथा मिथ्या प्रतिष्ठा से मोहग्रस्त लोग किसी विधि विधान का पालन ना करते हुए भी कभी-कभी नाम मात्र के लिए बड़े ही गर्व के साथ यज्ञ करते हैं। अब इसी यज्ञ में समझ लो दान भी आ गया, कोई सोशल एक्टिविटी भी आ गई, ऐसे ही बस। मैं किसी भी बड़े आदमी का नाम नहीं ले रहा, इसमें फिल्मी कलाकार भी इन्वॉल्व हैं। ये लोग नॉन वेज भी खाते हैं, ड्रिंक भी करते हैं, सुना है दुनिया भर का व्यभिचार भी है इनके जीवन में, सुना है, पता नहीं क्या सत्य है, लेकिन कभी-कभी ये सोशल एक्टिविटी करते भी दिखते हैं। अरे क्या नाटक है, पहले अपना जीवन तो सुधारिए, सात्विक जीवन हो, उसके बाद आप कुछ अच्छे काम करो तो अच्छा है। अब मेरी ये बात सुनकर आपके दिमाग में हो सकता है प्रश्न आए कि क्या उनको वो अच्छे काम नहीं करने चाहिए? नहीं करने चाहिए, करो। क्या उससे पाप लगेगा? ना ना ना, दान तो दान है। आपने किसी भी भावना से दान किया हो, भगवान कहते हैं निष्काम भाव से दान करो, कर्म करो, लेकिन फिर भी आपने कम से कम चाहे दुनिया को दिखाने के लिए ही सही, अगर माना कोई बड़ा दान दिया है भारत सरकार को या कोई सोशल एक्टिविटी की, तो अच्छी ही बात है, लेकिन भगवान उसको ज्यादा कंसिडर करने वाले नहीं है। बुराई कुछ नहीं है, एक बुरा व्यक्ति भी अगर दान कर रहा है तो ठीक है, दान कर रहा है ना, चलो कुछ तो अच्छा कर रहा है। और भगवान तो इतने दयालु हैं, चाहे उसने 100 में से 90 काम, 95 काम खराब किए हो, तब भी वो 5 काम अगर उसने अच्छे किए तो उन 5 के लिए भी उसको कुछ ना कुछ अच्छा फल देगा। ये भगवान की महानता है। लेकिन भगवान फिर भी उसको भी कोई बहुत वैल्यू नहीं दे रहे, उसको कोई बहुत पसंद नहीं करने वाले ऐसे व्यक्ति को जो वैसे तो सारे खराब कर्म करता है, और अब थोड़ा बहुत यज्ञ या कुछ इस तरह का दान कुछ करके दिखा रहा है, वो कोई वो कुछ नहीं है। नहीं, अब एक आदमी जो है वो माना महीने में दो बार एकादशी व्रत करता है, भगवान उसको बहुत पसंद करेंगे। एक आदमी जो है वो ऐवें ही नाटकबाजी करके भूख हड़ताल पे बैठा है दस दिन की, तो आपको क्या लगता है भगवान उससे बहुत खुश होंगे कि यार मेरा भक्त तो सिर्फ दो दिन एकादशी कर रहा है महीने में, ये देखो दस दिन से भूखा है। यार नहीं भैया, पॉलिटिकल रीजन है। नहीं, अब कोई आदमी जबरदस्ती नाटक करके भूख हड़ताल में बैठा हो, या तो बहुत जेन्युइन उसकी लोगों ने उसको रिक्वेस्ट किया हो और लोग भी उसके साथ सैकड़ों हजारों में भूख हड़ताल कर रहे हो, तो समझ में आता है इसका मतलब जनता जनार्दन उसके साथ है, वो संघर्ष कर रहा है। और आमतौर पर सब बकवास ही होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं सत्रहवें अध्याय, सॉरी सोलहवें अध्याय में ही अब अठारहवां श्लोक। यहाँ भगवान कह रहे हैं मिथ्या अहंकार, मैं बड़ा हूं, बलवान हूं, महान हूं। मिथ्या अहंकार, बल, दर्प। मैंने पहले भी बताया था दर्प शब्द का मतलब है एरोगेंस। इसका भी बेसिकली यही मतलब होता है कि मैं बहुत ग्रेट हूं, सुपीरियर हूं, एजुकेटेड हूं, रिच हूं, ब्यूटीफुल हूं, और दूसरे लोग बेवकूफ़ हैं, नीचे हैं, घटिया हैं, कमजोर हैं। काम और क्रोध से मोहित, काम इच्छा बहुत तंग करती है इंसान को। हर व्यक्ति के मन में होती है लालसाएं, जिसमें प्रमुख है खासकर पुरुषों में ज्यादा से ज्यादा स्त्रियों का संग। ये काम इच्छा इंसान को ढंग से भक्ति करने नहीं देती। सो काम और क्रोध से मोहित होकर आसुरी व्यक्ति अपने शरीर में तथा अन्यों के शरीर में स्थित भगवान से ईर्ष्या और वास्तविक धर्म की निंदा करने लगते हैं। ऐसे लोग ब्राह्मण कुल में जन्म लेके भी, प्रॉपर प्रॉपर जन्म लेके भी इनको भगवान समझ नहीं आता। अपने आप को ज्यादा काबिल समझते हैं, सोचते हैं हम मॉडर्न हैं, उल्टे सीधे कपड़े पहनते हैं, नॉनवेज खाते हैं, ड्रिंक करते हैं, क्लबों में जाते हैं और खुद को ज्यादा बेटर समझते हैं। हवाई जहाज में ट्रैवल करते हैं तो समझते हैं अरे जो ट्रेन में जाते हैं और जो बसों में जा रहे हैं वो तो तुच्छ प्राणी हैं, घटिया हैं, गरीब हैं। तो इन लोगों का फिर क्या होने वाला है, आप खुद सोचो। भगवान ने पहले ही बोल दिया इनको नरक में डालता हूं मैं, ये जन्म इनका बीत जाएगा क्योंकि इनको ये जन्म मिला हुआ है पिछले जन्मों के गुड कर्मास की वजह से। हो सकता है कभी किए हो इन्होंने कुछ यज्ञ, दान, तपस्याएं पिछले जन्म में किसी के प्रभाव में आके, तो वो ये सब मिला हुआ है इनको, लेकिन टेम्परेरी है। जिस दिन इसका फल खत्म उस दिन अचानक मृत्यु भी आ सकती है और फिर बस चैप्टर खत्म और उसके बाद चालू।
फिर दंड मिलने चालू हो जाएंगे। सेट ऑफ तो होता नहीं, मैंने पहले भी कई बार बताया है, जो अच्छे कर्म करते हैं अच्छे का अच्छा फल देंगे, बुरे का बुरा। ऐसा नहीं है कि आप बोलो मैंने पचानवे अच्छे किए पांच खराब, तो ऐसा करो पचानवे माइनस फाइव नाइन्टी अच्छे कर्मों का फल दे दो ना। भगवान कहते हैं पचानवे अच्छे किए पचानवे का फल दूंगा, पांच बुरे के पांच का भी फल मिलेगा। तो ऐसे लोग जब अच्छे कर्मों का फल खत्म हो जाता है, बहुत लोग मेरे से प्रश्न करते रहते हैं, मैं जवाब नहीं देता कि जो ये बुरे आदमी है उनको उनके साथ इतना अच्छा क्यों हो रहा है। पहली बात तो आपको लग रहा है ना अच्छा हो रहा है, उनसे पूछो जो आपको दूर से अच्छे दिख रहे हैं। आपकी अच्छे की डेफिनेशन ये है कि उसके पास बड़ा घर है, आपकी खुद की डेफिनेशन गलत है। उसके पास बड़ी गाड़ी है, बड़ा घर है, बड़ी फैक्ट्री है, बड़ा ऑफिस है, तो आपको लगता है बड़ा खुश है। क्या पता अंदर से पूछो, उसकी पत्नी न लायक हो, बच्चे न लायक हो, उसके शरीर में हो सकता है अनेक तरह की समस्याएं हों, बिजनेस चल रहा है लेकिन लॉस में चल रहा है, लोन में हो, आपको क्या पता। दूर से अगर कोई थोड़ा सा अमीर दिख रहा है तो कहते हैं जी वो तो बहुत अच्छा जीवन जी रहा है। तो इस तरह के प्रश्न ना ही करें तो अच्छा है, ना ही सोचे, ना सोचोगे ना प्रश्न करोगे। आप ही सबसे अच्छे हो, आप भगवत गीता पढ़ रहे हो, आप हरि नाम ले रहे हो, आप एकादशी व्रत कर रहे हो, भक्तों का संग कर रहे हो, धाम यात्राएं कर रहे हो, आपसे अच्छा कौन है? दूसरा कहाँ है अच्छा भाई? वो नरक की तरफ आगे बढ़ रहा है। आपने सोलहवां अध्याय अगर ध्यान से पढ़ लिया हो, अब भगवान ऐसे लोगों को नरक में डालने वाले हैं। कहाँ है अच्छे? आप ही श्रेष्ठतम हो, आप भगवान के भक्त हो। भगवान ने कहा मेरा भक्त मुझ में है, मैं उसमें हूं। ये चीज में कहाँ होगी? तो इसलिए इतना मत सोचें, है ना, अपनी भक्ति में लगे रहें, आप बिल्कुल सही रास्ते पर हैं। हरे कृष्णा।